तो दोस्तों हमने एक पोस्ट को पब्लिश करना सीख लिया। अब इस पोस्ट में और क्या क्या ऑप्शंस होते हैं इनको समझते हैं। तो हमारा यहाँ पर एक पोस्ट है विजुअल एडिटर, हम इसी पे थोड़ा सा चेंजेस करते हैं। हमने क्लिक किया एडिट पे और हमारे सामने हमारा ये पोस्ट ओपन हो गया। इस Website को किस तरह से इसका आउटपुट निकल रहा है, यानी कि किस तरह डिस्प्ले हो रही है, मैं आपको दिखाता हूँ खोल के। देखिए हमने दूसरे टैब में अपनी Website खोल रखी है और यहाँ पर ध्यान दीजिए दोस्तों, ये हमारा पैराग्राफ है, ठीक है। देखिए इसमें हम चेंज करेंगे तो चेंज क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं वो यहाँ आपको लाइव दिखते जाएंगे। wordpress का यही फ़ायदा है कि आप तुरंत करें तुरंत आउटपुट देखें। देखिए दोस्तों यहाँ जैसे ही मैंने कर्सर रखा, क्लिक किया, देखिए कुछ ऑप्शंस मेरे सामने यहाँ पर डिस्प्ले हो गए। इनमें से वन बाय वन समझेंगे हम, जैसे जैसे हमारा इस्तेमाल होगा वैसे वैसे हम इनको समझते चले जाएंगे। अभी हम ये समझते हैं बी टैग। इसको देखिए बोल्ड। बोल्ड का मतलब क्या है दोस्तों, अगर हम कोई भी टेक्स्ट अपना बोल्ड फॉर्म में दिखाना चाहते हैं तो उसको हम बी टैग का यूज़ करेंगे। यहाँ पर कैसे यूज़ करेंगे, मान लीजिए मैं इतने टेक्स्ट को बोल्ड में शो करना चाहता हूँ। अभी देखिए पहले यहाँ पर देखिए from each view to normal text है ये, मैंने यहाँ सेलेक्ट कर लिया इसको। अब मैंने क्लिक किया बोल्ड पर, हमने यहाँ से अपडेट कर दिया। हमको यहाँ अपडेट करना है, देखिए अपडेट हो गया। यहाँ पर व्यू पोस्ट पे क्लिक किया हमने, देखिए दोस्तों constants from each view bold हो गया। इस पर अब हम एक और ऑप्शन अप्लाई करते हैं। अब हम अप्लाई करते हैं यहाँ पर टू ईच अदर व्यूज़ को। अगर दोस्तों हमको इसको इटैलिक करना है तो ये आई का टैग है, इसको हमने इटैलिक कर दिया। तो देखिए दोस्तों ये इटैलिक फॉर्म यानी कि थोड़ा सा तिरछा हो गया। अब देखते हैं दोस्तों इसको अपडेट किया अपनी Website को अपनी यहाँ से, इसका पोस्ट देखते हैं अपनी हमारी पोस्ट कैसी है। देखिए दोस्तों ये यहाँ पर टू अदर व्यूज़, ये इटैलिक हो गया। अब इसमें एक और ऑप्शन आता है दोस्तों, ये लिंकिंग का, इसको बोलते हैं हाइपरलिंक। कभी ऐसा होता है कि हम कोई पोस्ट या टॉपिक कोई पढ़ रहे होते हैं, उसमें हम क्लिक करते हैं तो एक दूसरी Website ओपन हो जाती है, यानी कि दूसरा लिंक हमारे सामने ओपन हो जाता है। तो अगर हम ऐसा कुछ करना चाहते हैं तो उसके लिए हम यहाँ पर इस लिंक टैग को यूज़ करेंगे, इस लिंक एट्रीब्यूट को यूज़ करेंगे। अब कैसे करते हैं देखिए, मान लीजिए दोस्तों ये एक वर्ड है लेआउट। मैं ये चाहता हूँ कि जब मेरा यूज़र इस लेआउट पर क्लिक करे तो Google dot com website open हो जाए, तो मुझे इसको हाइपरलिंकिंग करनी पड़ेगी, यानी कि मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, मैंने इस पर क्लिक किया। यहाँ पर दोस्तों मैं जिस Website को ओपन करना चाहता हूँ मुझे उसका एड्रेस लिखना पड़ेगा। तो मैं खोलना चाहता हूँ गूगल डॉट कॉम, तो W W W dot Google dot com मैंने यहाँ पर दोस्तों क्लिक सेव कर दिया और यहाँ देखिए दोस्तों मैंने ओपन इन न्यू टैब कर दिया और बस ये आपका देखिए इस लेआउट टेक्स्ट के नीचे एक लाइन बन के आ गई है। अब इसको हम देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। हमने अपनी Website को यहाँ से अपडेट किया, हमारा पोस्ट अपडेट हो गया, व्यू पोस्ट। इसके लिए दोस्तों याद रखिएगा एक चीज़, ये लेआउट टेक्स्ट को अगर मैंने हाइपर टेक्स्ट बनाया है, अगर मैंने इसके साथ हाइपर लिंकिंग करी है तो आपके सिस्टम में इंटरनेट कनेक्ट होना चाहिए। उसका कारण यह है कि जब आप इस टेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो Website ओपन होगी और उसके लिए आपका इंटरनेट सिस्टम पर चलना चाहिए, क्योंकि ये एक्सटर्नल लिंक के तौर पे काम करेगा। तो देखिए हम यहाँ पर क्लिक करते हैं प्रीव्यू पर, अपडेट हमने कर दिया, प्रीव्यू करते हैं। किस मोड में आप देखना चाहते हैं, मैं डेस्कटॉप मोड में देखना चाहता हूँ। प्रीव्यू न्यू टैब, हमारा पोस्ट आ गया यहाँ पर। देखिए लेआउट के नीचे लाइन है, ये आपका हाइपरलिंक है। जैसे ही कर्सर रखा एक हाथ का शेप कन्वर्ट हो गया, यानी कि हाइपरलिंक है। मैं इस पर क्लिक करता हूँ, देखिए दोस्तों गूगल डॉट कॉम Website हमारे सामने ओपन हो गई। ये आपका हाइपरलिंकिंग का कंसेप्ट था कि किस तरीके से आपने टेक्स्ट को हाइपरलिंकिंग कर सकते हैं। अब यहाँ देखने की बात यह है कि जैसे मैं क्लिक कर रहा हूँ इस पर तो गूगल की Website मेरे सामने ओपन हो रही है। इसका मतलब क्या है कि मेरे सिस्टम में इंटरनेट इस समय चल रहा है, इसलिए इंटरनेट की आवश्यकता होती है यहाँ पर इस कंसेप्ट को चेक करने के लिए। तो आप जो भी Website ओपन करना चाहते हैं आप उस Website का यू आर एल टाइप कर दीजिए, वो Website यहाँ पर आपके ओपन हो जाएगी। चलिए आगे समझते हैं और क्या ऑप्शंस होते हैं। देखिए दोस्तों अब बारी आती है यहाँ पर एक नेक्स्ट चीज़ की। ये हमारा दोस्तों टॉपिक है, ये हमारी ब्लॉग है। इस ब्लॉग में और ऑप्शन देखने के लिए हम यहाँ जाते हैं सेटिंग्स में। अब समझते हैं हम इन सेटिंग्स के अंदर क्या क्या ऑप्शंस होते हैं, वो सब वन बाय वन समझते हैं हम किसी पोस्ट से संबंधित। देखिए दोस्तों पोस्ट स्टेटस विजिबिलिटी, इसका मतलब इसमें आप क्या क्या चीज़ें चाहते हैं वो देखिए। विजिबिलिटी पब्लिक, पब्लिक का मतलब ये हुआ कि आप की जो पोस्ट पब्लिश हुई है इसको पब्लिक का मतलब हर कोई देखे, प्राइवेट का मतलब सिर्फ आप ही देखना चाहते हैं। मान लीजिए दोस्तों कभी कोई पोस्ट आपने ऐसी पब्लिश कर दी जो आपको लगता है कि नहीं ये पोस्ट में कुछ डेटा रिलेवेंट नहीं है या ये पोस्ट में डेटा अच्छा नहीं है, मुझे लगता कि मेरे यूज़र्स इसको पढ़ें या मैं नहीं चाहता कि मेरी इस पोस्ट को कोई भी पढ़े, तो मैं उसको प्राइवेट कर दूंगा। यानी कि वो पोस्ट मेरे ब्लॉग पे रहेगी, मेरी Website पर रहेगी, लेकिन मेरे यूज़र्स को दिखाई नहीं देगी, वो सिर्फ मुझे ही दिखाई देगी क्योंकि मैं उस साइट का एडमिन हूँ। लेकिन अगर मैं चाहता हूँ कि उसको हर कोई पढ़े तो पब्लिक कर दूंगा। एक तीसरा ऑप्शन होता है दोस्तों पासवर्ड प्रोटेक्टेड। इसका मतलब ये हुआ कि इस पोस्ट को केवल वही लोग पढ़वाएंगे जो आपके यूज़र्स हैं, जो आपके रजिस्टर्ड यूज़र्स हैं, यानी कि जिनका अकाउंट आपकी Website पर बना है वही लोग पढ़ पाएंगे। तो आपके सामने ऑप्शन होता है विजिबिलिटी का। पब्लिश करने का मतलब ये किस समय आपको पब्लिश करनी है, आप यहाँ से उसका टाइम वगैरह सब सेट कर सकते हैं। तो आप अपनी पोस्ट को तैयार कर रख दीजिए यहाँ पर, और ये टाइम इसमें सेट कर दिया वो उतने ही टाइम पर वो ऑटोमेटिक पब्लिश हो जाएगी। फॉर्मेट क्या है दोस्तों, किस फॉर्मेट में आपको रखनी है ये, बाय डिफ़ॉल्ट इसका स्टैंडर्ड फॉर्मेट रहता है, इसलिए। परमालिंक, देखिए दोस्तों हमने बात की थी अभी पीछे स्लग की, जो ये ऊपर टॉपिक लिख करके आता है ना। देखिए हम पहले एक बार अपनी यहाँ से Website देखते हैं। देखिए मैं इस टॉपिक पे क्लिक करता हूँ तो देखिए दोस्तों मैंने आपको बताया था कि जो है स्लग, इसको बोलते हैं हम स्लग। स्लग का मतलब क्या है कि हमारा टॉपिक ऊपर Website के नाम के साथ आए तो उसको बोलते हैं हम स्लग। यहाँ पर आप अगर चाहें तो आप अपने स्लग को चेंज भी कर सकते हैं। जो आप स्लग यहाँ पर देंगे वही स्लग ऊपर लिख कर आएगा। बाय डिफ़ॉल्ट ये आपके टाइटल के फॉर्मेट में आता है। आप चाहें तो यहाँ से डिलीट कर दीजिए और जो भी आप लिखेंगे वो यहाँ पर आपके स्लग के तौर में लिख करके आ जाएगा। ये सिर्फ इसलिए होता है दोस्तों ताकि आपकी पोस्ट आसानी से पहचानी जा सके कि क्या आपका टॉपिक है। नेक्स्ट देखिए दोस्तों कैटेगरीज। हमने डिस्कस किया था कि न्यूज़ की Website हमने देखी थी और उसमें डिस्कस किया था हमने कि कैटेगरीज क्या होती हैं। तो आपका टॉपिक जिस किसी कैटेगरी से संबंधित है, आप उस टॉपिक को हम यहाँ पर बाय डिफ़ॉल्ट जाके पब्लिश करते हैं। तो पब्लिश करने से पहले ये सारे सेटिंग्स हैं जिनको हम चेंज कर सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। तो अगर अभी हम आगे एक टॉपिक, अभी हम आगे एक और ब्लॉग को पोस्ट करेंगे, फिर वहाँ पर हम इस कैटेगरी का यूज़ करके देखेंगे कैटेगरी वहाँ पर कैसे काम करती है। तो अभी चूँकि हमारी कोई कैटेगरी है नहीं इसलिए अनकैटेगराइज में आ रहा है। यहाँ दोस्तों बात आती है आपकी टैग्स की। टैग क्या होते हैं? टैग्स का मतलब होता है यहाँ पर वो कीवर्ड्स, यहाँ पर वो वर्ड्स जो वर्ड हमारे इस पोस्ट को सर्च करने में हेल्प करेंगे। अगर आपने कोई पोस्ट लिखी है, उस पोस्ट को, वो पोस्ट आपकी लोगों तक कैसे पहुंचेगी, उसका का, उसका तरीका होगा कि आपकी जो वो पोस्ट है और आपकी जो ब्लॉग या Website है वो गूगल पे रैंक करें। अब गूगल पे रैंक करने के लिए क्या होगा दोस्तों कि जब भी कोई यूज़र गूगल पे सर्च करेगा कोई टॉपिक पढ़ने के लिए तो वो कुछ कीवर्ड टाइप करेगा वहाँ पर, और वो कीवर्ड टाइप करने के बाद उस कीवर्ड से संबंधित जितनी भी पोस्ट अलग अलग वेबसाइट्स पर होंगी वो उन सब का एक लिंक या उन सब की लिस्ट नीचे गूगल के वेब पेज पर दिखाई देगी सर्च इंजन में। तो ऐसे ही अब आपने अगर कोई पोस्ट लिखी है तो आपकी पोस्ट से संबंधित कौन कौन से कीवर्ड्स वो हैं कि जो कीवर्ड्स आपकी उस पोस्ट को सर्च करने में हेल्प करेंगे ताकि आपकी Website या ब्लॉग जो आपने बनाया है वो गूगल के सर्च पेज पर आ सके। तो ऐसे ही वो कीवर्ड आप यहाँ पर लिखेंगे। हर पोस्ट से संबंधित आप यहाँ पर कुछ ना कुछ कीवर्ड देंगे, वो कीवर्ड आपके टैग के तौर पर काम करेंगे। जैसे मान लीजिए ये हमारा एक विजुअल लेआउट एडिटर टेक्निकल इस कैटेगरी का एक कीवर्ड है। तो जैसे मान लीजिए अभी ये क्या है कि एडिटर की बात कर रहा हूँ मैं, तो मैं यहाँ पर कीवर्ड टाइप कर दूंगा एडिटर, ठीक है।
कॉमा लगाया, यानी कि वो टैग बन गया। आपने कुछ और कीवर्ड हो सकता है, मान लीजिए मैं लिखता हूँ विजुअल एडिटर, इसके बाद कॉमा ऐसे लगाएंगे तो कीवर्ड बन जाएगा। इस तरीके से आप यहाँ पर बहुत सारे टैग्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इससे होगा क्या दोस्तों, यहाँ पर हमने दो टैग बनाए, एडिटर और विजुअल एडिटर। जब गूगल पे कोई सर्च करेगा what is editor, what is visual editor, या सिंपल लिखेगा एडिटर, या लिखेगा विजुअल एडिटर, या लिखेगा टेक्स्ट विजुअल एडिटर, इस टाइप से जहाँ जहाँ एडिटर और विजुअल एडिटर कीवर्ड आएगा उसकी सर्चिंग में, वहाँ वहाँ मेरी इस विजुअल लेआउट एडिटर वाली पोस्ट को गूगल में शो करने में हेल्प मिलेगी। और बहुत सारे रीज़न होते हैं गूगल में पोस्ट को शो करने के, जिनकी वजह से हमारी पोस्ट ऊपर रैंक करती है, बट उसमें एक ये इम्पॉर्टेंट रीज़न ये टैग्स का भी होता है। तो टैग्स दोस्तों हम अपने पोस्ट में डालते हैं ताकि हमारी पोस्ट जल्द से जल्द गूगल में शो करे, क्योंकि जब हमारी पोस्ट गूगल में शो करेगी तभी यूजर्स हमारे उसको पढ़ेंगे। ये ऑप्शन होता है, आप चाहें तो नहीं डालें, आप चाहें तो डालें, लेकिन इनको टैग्स का यूज़ करना रिकमेंडेड है, आपको टैग्स यूज़ करने चाहिए। नेक्स्ट आता है दोस्तों फीचर्ड इमेज। अब हम अगर इस अपनी आर्टिकल के साथ, अपनी इस पोस्ट के साथ हम अगर एक इमेज लगा दें तो हमारी पोस्ट जो है बहुत अच्छी हो जाएगी। तो देखिए किसी भी पोस्ट के साथ इमेज कैसे सेट करते हैं, हमने यहाँ पे क्लिक किया सेट फीचर्ड इमेज। ये एक इमेज के पड़ी है लाइब्रेरी में। देखिए दो ऑप्शन यहाँ पर होते हैं दोस्तों, एक अपलोड फाइल्स। अपलोड फाइल्स का मतलब कोई इमेज आपके लैपटॉप में या कंप्यूटर में जिस समय जिस पे आप इस सिस्टम पे काम कर रहे हैं उसमें पड़ी है, या मीडिया लाइब्रेरी। मीडिया लाइब्रेरी का मतलब कि हमारे wordpress में है। तो अगर आपके मेरे पास ये wordpress ऑलरेडी है, मैं इसको अपलोड कर चुका था। देखिए मैं आपको अपलोड फाइल्स के लिए दिखाता हूँ। मैंने अपलोड फाइल्स पर क्लिक किया, सेलेक्ट फाइल्स किया मैंने। रुकिए, पहले मैं अपनी मीडिया लाइब्रेरी से यहाँ से इमेज को डिलीट कर देता हूँ। अभी मेरी मीडिया लाइब्रेरी एम्प्टी हो गई। अपलोड फाइल्स पर क्लिक किया, सेलेक्ट फाइल्स पर गया, यहाँ मेरे सामने मेरा लैपटॉप का डेस्कटॉप ओपन हो गया। यहाँ लैपटॉप में डेस्कटॉप मेरे पास एक कंप्यूटर नाम की इमेज है, ये वाली इमेज। मैं इसको ओपन करता हूँ। देखिए दोस्तों ये इमेज आ गई। अब ये इमेज देखिए यहाँ अपलोड किया था मैंने, अब ये सीधे मीडिया लाइब्रेरी के अंदर आई। मीडिया लाइब्रेरी का मतलब क्या हुआ कि ये मीडिया लाइब्रेरी हमारी वही है wordpress की मीडिया लाइब्रेरी, ठीक। मुझे कुछ नहीं करना दोस्तों, मैं चाहूँ तो इसका साइज़ वगैरह सब आगे क्रॉप कर सकता हूँ, इसका साइज़ छोटा बड़ा कर सकता हूँ, वो हम आगे समझेंगे, बट फिलहाल मैं कुछ नहीं करता, मैं सिंपल इसको सेट फीचर इमेज कर देता हूँ। यहाँ इमेज आ गई एंड that's it. Image हमारी आ गई यहाँ पर, अभी अपलोड हो जाएगी। हम आई का ऑप्शन समझ लेते हैं। एक्सेप्ट क्या होता है, एक्सेप्ट दोस्तों वो होता है जब आप कोई बड़ा टॉपिक लिखते हैं, किसी बड़े आर्टिकल को लिखते हैं, तो बड़े आर्टिकल को पढ़ने से पहले उसका दो तीन लाइन का समरी आप लिख दीजिए, तो कोई भी यूज़र आपके उस आर्टिकल को पढ़ने से पहले वो दो तीन लाइन का समरी पढ़ लेगा, तो उससे क्या होगा कि उसको अंदाज़ा लग जाएगा कि इस टॉपिक के अंदर क्या लिखा है। इस एक्सेप्ट को भी हम यूज़ कर देखेंगे अभी, ये ऑप्शन होता है, चाहे तो करें चाहे तो ना करें, इसका भी देखेंगे हम यूज़ क्या होता है। अलाउ कमेंट्स, अगर हम यहाँ से हटा देंगे इसको तो इसमें हमारी इस पोस्ट पे कमेंट कोई नहीं कर पाएगा। कमेंट कैसे करते हैं ये हम अभी समझ चुके हैं पीछे, बट हम यहाँ पर इसको अनेबल रहने देते हैं। ऐसे ही हो गया इतना काम, इतना अपलोड हमारी इमेज हो गई है, यहाँ इमेज आ गई। अब इसको अपनी Website को अपडेट करते हैं, क्योंकि हमने इमेज डाली है ना इसलिए। पोस्ट देखते हैं हम अपनी, देखिए विजुअल लेआउट एडिटर, पोस्ट हमारी यहाँ आ गई, इमेज यहाँ आ गई, पोस्ट यहाँ पर है, ठीक। ओके, तो अब देखते हैं हम दोस्तों ये वाला option text alignment. Text alignment का मतलब क्या है कि हम अपने टेक्स्ट की फॉर्मेटिंग लेफ्ट राइट या सेंटर में किस तरीके से चाहते हैं। तो मान के चलिए मैंने इस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लिया और मैंने इसको कर दिया लेफ्ट, लेफ्ट बाय डिफॉल्ट है ही, मैं इसको राइट कर देता हूँ। देखिए दोस्तों राइट में हो गया। मैं इसको सेंटर करता हूँ, सेंटर में आ गया। देखिए लाइंस में इधर लेफ्ट में देखिए, राइट में देखिए, आपको डिफरेंस दिखाई दे रहा होगा। अब मैं इसको दोबारा सेलेक्ट करके अगर लेफ्ट में कर दूँ, देखिए लेफ्ट में आ गया। इस तरीके से आप अपने टेक्स्ट को भी फॉर्मेट कर सकते हैं अपनी Website पर, जिस तरीके से आप उसको देखना चाहते हैं, ठीक है। अच्छा, यहाँ पर कुछ ऑप्शन दोस्तों है। कॉपी से क्या होगा कि पूरा टेक्स्ट आपका कॉपी हो जाएगा, आप उसको पेस्ट कर सकते हैं जहाँ चाहे वहाँ। डुप्लीकेट से क्या होगा कि यही टेक्स्ट आपका दोबारा डुप्लीकेट हो जाएगा। हम करते हैं देखिए डुप्लीकेट, तो देखिए दोस्तों वही टेक्स्ट दोबारा से कॉपी हो गया। और क्या ऑप्शन इसमें है, इंसर्ट बिफोर, इंसर्ट आफ्टर। अगर मैं इस टेक्स्ट के पहले कुछ इंसर्ट करना चाहता हूँ, हो सकता है कि वो इमेज हो, बाद में कुछ करना चाहता हूँ, तो वो एक ब्लॉक बन जाएगा। देखिए मैं करता हूँ बिफोर, यहाँ पर देखिए ब्लॉक बन गया, स्पेस आ गई। मैं ऐड करता हूँ इसमें, मान लीजिए मैं कोई इमेज करना चाहता हूँ, चलिए इमेज हम अपनी लाइब्रेरी से ले लेते हैं। हमारे पास ये इमेज रखी थी एक, इसको इसको लेते हैं हम सेलेक्ट। देखिए दोस्तों इमेज यहाँ पर आ गई। अपनी अब पोस्ट को अपडेट करते हैं, व्यू पोस्ट करते हैं। एक तो ये टॉपिक, ये हेडिंग, सॉरी ये इमेज हमारी स्टार्टिंग में थी, और ये एक इमेज हमारी दोस्तों इस हमारे पोस्ट के बीच में आ गई। इस तरीके से हम अपनी इमेज को कहीं पर भी इंसर्ट कर सकते हैं। वापस देखिए मैं आता हूँ, वापस आकर के मैं इसको डिलीट करता हूँ यहाँ से, सिंपल। अच्छा, फिर क्या होता है, इंसर्ट आफ्टर, जैसे हमने बिफोर किया ऐसे आफ्टर, यानी कि इस हेडिंग इस वाली कंटेंट के बाद में आ जाएगा। तो ये कुछ दोस्तों थे, बाकी editors move to editors H T M L, reusable codes, groups, ये अभी आपके यूज़ के नहीं है, आप इस पर ध्यान ना देना। रिमूव ब्लॉक से क्या होगा दोस्तों, ये ब्लॉक आपका पूरा रिमूव हो जाएगा, जैसे ये हो गया देखिए, ठीक है। अपडेट कर दिया हमने इसको, व्यू पोस्ट किया, देखिए ये ब्लॉक आपका रिमूव हो गया, ठीक है। अभी इस टॉपिक में हमने क्या समझा, इस टॉपिक में हमने फ़िलहाल ये समझा कि हम किस तरीके से एक पोस्ट को अपनी पब्लिश करते हैं, कैसे हम अपनी पोस्ट को प्रिपेयर करते हैं, क्या क्या ऑप्शंस होते हैं। इसके अलावा भी ऑप्शंस काफ़ी सारे होते हैं, लेकिन फ़िलहाल हमको ज़रूरत के लिए इतने ही थे। और अभी देखने वाली बात यह है कि हमारी जो Website है इसका डिज़ाइन जो है वो बिल्कुल सिंपल है, अभी ये कोई बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, बट फिलहाल कोई बात नहीं, हम अपने इस डिज़ाइनिंग पे बाद में काम करेंगे, पहले हमको इन फीचर्स पे काम करना।